नमस्कार, टॉप वन Hindustan में आपका फिर से स्वागत है। तो बिहार पंचायत चुनाव के आठवें चरण की मतगणना आज सुबह आठ बजे शुरू हो चुकी है। मतगणना के नतीजे भी आने लगे हैं, तो अभी आपको बताएंगे कि कौन कहां से मुखिया का चुनाव जीता है। तो पटना, बक्सर व कैमूर सहित कई जिलों से परिणाम आने लगे हैं और मतगणना में पच्चीस हजार दो सौ सैतालीस सीटों के लिए बानवे हजार तीन सौ छिहत्तर उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला होगा। इसके पहले आठवें चरण में तीन हजार तीन सौ छप्पन प्रत्याशी निर्विरोध चुन लिए गए। वहीं बीते बुधवार को इस चरण के लिए वोटिंग हुई थी। बीते बुधवार को राज्य के छत्तीस जिलों के पचपन प्रखंडों में आठवें चरण के लिए मतदान हुआ था। बासठ प्रतिशत वोट इस चरण के लिए पड़े थे। वहीं अब आपको बताते हैं कि अब तक कौन कहां से चुनाव जीता है। तो पटना के पंडारक प्रखंड की ढीवर पंचायत से रीमा देवी ने मुखिया का चुनाव जीत लिया है। वहीं पंडारक प्रखंड की रैली पंचायत से शोभा देवी ने चुनाव जीत लिया है। वहीं बक्सर के चौसा प्रखंड की बनारपुर पंचायत में ममता कुमारी मुखिया बनी है। इसके अलावा कैमूर के रामगढ़ प्रखंड की मऊर पंचायत से बेचन शर्मा मुखिया निर्वाचित हुए हैं। वहीं जमुई के खेरा प्रखंड की गोली पंचायत से सुनीता देवी चुनाव जीती है। वहीं खेरा प्रखंड की अरुणिमा बांक पंचायत से फूलमंती देवी ने जीता हासिल की है। इसी के साथ ही खेरा प्रखंड की हरकार पंचायत से मुन्ना शाह को जीत मिली है। वहीं खेरा प्रखंड की गराई पंचायत से सबाना खातून ने मुखिया का चुनाव जीता है। इसके अलावा खेरा प्रखंड की झिंगोई से शंभू मांझी तो खेरा प्रखंड की कैंडिया से उषा देवी मुखिया का चुनाव जीती है। वहीं मुजफ्फरपुर के बंदरा प्रखंड की बड़गांव पंचायत से मुखिया पद पर अब्दुल सत्तार जीते हैं। इसी के साथ ही जमुई की बेला पंचायत से आशा देवी की पुनर्वापसी हो चुकी है। यहां आशा देवी मुखिया का चुनाव जीती है। तो अभी तक इतने बिहार पंचायत चुनाव के परिणाम सामने आए थे जो कि अभी हमने आपको दिखा दिए हैं। और इसके अलावा किसी अन्य सीट का आप परिणाम देखना चाहते हो तो वह हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बताइए। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।